तीसरा क्वेश्चन है, यदि थीटा एक न्यून कोण है और हमें ये इक्वेशन दी गई है और टेंजेंट थीटा का हमें मान निकालना है। देखिए करिए क्या, जो इक्वेशन दी गई है उसमें राइट हैंड साइड में जो तेरह दिया है उसको डिवाइड में लेके जाओ, तो पाँच बटे तेरह साइन थीटा प्लस बारह बटे तेरह कोस थीटा बराबर है वन के। अब हमें एक फॉर्मूला पता होता है, फॉर्मूला क्या है, साइन स्क्वायर थीटा बराबर प्लस कोस स्क्वायर थीटा बराबर है एक के। तो इसका मतलब क्या है, अगर मैं पहली और दूसरी इक्वेशन कंपेयर करूं तो साइन के साथ एक साइन तो मिलता है, तो दूसरा जो पाँच बटे तेरह है इसकी वैल्यू भी साइन थीटा, इसका मतलब, और बारह बटे तेरह ये क्या है, कोस की वैल्यू। हमें पूछा क्या है, टेंजेंट की वैल्यू निकालिए। टेंजेंट की वैल्यू होती है साइन बटे कोस, तो टेंजेंट आ गया, क्या आया है, साइन बटे कोस, साइन की वैल्यू है पाँच बटे तेरह और डिवाइड में बारह बटे तेरह, तो आंसर आएगा पाँच बटे बारह। तो हमारा जो तीसरा ऑप्शन है वो सही आंसर है।